कौन सा सही सुमेलित नहीं, विभिन्न शहर हैं और किस नदी के किनारे स्थित है ये बताना है। तो पेरिस तो सीन नदी के किनारे है, बिल्कुल सही है। बर्लिन अभी सुबह ही हमने आपको दिखाया था, सुबह वाले वीडियो का मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया दोस्तों, आठ बजे जो मैं मेरा डेली करंट अफेयर्स का परीक्षा खबरी वीडियो आता है, प्लेलिस्ट में अब आप जाकर किसी भी डेट का उसमें न्यूज़ देख सकते हैं। तो बर्लिन स्प्री नदी के किनारे है। वाशिंगटन डीसी ये पोटोमैक नदी के किनारे है, बिल्कुल सही है। मॉन्ट्रियल ये कनाडा का शहर है, जबकि राइन यूरोपीय नदी है, तो यही गलत है, यही सुमेलित नहीं है। मॉन्ट्रियल जो है सेंट लॉरेंस नदी और ओटावा नदी, दो नदियों के किनारे मॉन्ट्रियल स्थित है। राइन नदी ये जर्मनी में बहती है, ये यूरोप की महत्वपूर्ण नदी है, ठीक है ना। इसी के किनारे कोलोन बंदरगाह, जो महत्वपूर्ण बंदरगाह माना जाता है यूरोप का, स्थित है, जर्मनी में स्थित है। ये विभिन्न दर्रे हैं और बताना है किस राज्य में ये स्थित नहीं है, पूछ रहा है, सुमेलित नहीं है। तो माना दर्रा तो उत्तराखंड में, उत्तराखंड के दर्रों को याद करने का मैंने तरीका बताया था, मालिनी से याद रखिएगा, माना, लिपुलेख और नी से नीति दर्रा। बड़ा लाचा दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। आपका बड़ा लाचा, शिपकीला और इसके अलावा रोहतांग दर्रा, ये तीनों दर्रे मुख्य दर्रे हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं। इसके बारे में हमने आपको पहले बताया भी था, तो ये भी सही है। तूजू दर्रा ये सिक्किम में स्थित नहीं है, सिक्किम में आपके नाथुला दर्रा है और जलेपला दर्रा, ये दोनों दर्रे आपके सिक्किम में स्थित हैं। तूजू दर्रा ये मणिपुर में स्थित है दोस्तों, मणिपुर का दर्रा है ये। और बनिहाल दर्रा ये जम्मू कश्मीर लद्दाख में स्थित है, ये बिल्कुल सही है। तो जम्मू कश्मीर लद्दाख मैंने इसलिए लिखा है कि कभी-कभी आपको ऑप्शन में जम्मू कश्मीर या लद्दाख दो अलग-अलग आ जाएंगे। अभी मान, मानचित्र जो है बदल गया है, तो मानचित्र के अनुसार आपको लगाना है। तो आइए मानचित्र आपको दिखा देते हैं। ये जो न्यू आपका मैप आया है उसके अनुसार लद्दाख और जम्मू कश्मीर की ये स्थिति है। तो अभी काराकोरम और जोजिला दर्रा ये जो जम्मू कश्मीर में स्थित होते थे अब लद्दाख में चले गए हैं। बुर्जिला दर्रा, पीर पंजाल और बनिहाल दर्रा ये जम्मू कश्मीर में है। और तूजू दर्रा आपका ये स्थित है मणिपुर में, तूजू दर्रा। दर्रों के बारे में ये किन किन स्थानों को मिलाते हैं इनके बारे में अलग एक दर्रे के ही वीडियो में पढ़ूंगा। आज केवल इस क्वेश्चन का जो औचित्य था वो बताना था। तो इसका जो है तूजू दर्रा होगा, ये सिक्किम में नहीं है, यह मणिपुर में है, बाकी तीनों सही है, ठीक है।
अभी जो बनिहाल दर्रा है जम्मू कश्मीर में हो गया है। तो आपसे जम्मू कश्मीर लद्दाख दो अलग अलग पूछ सकता है, तो ये माइंड में रखिएगा कि हम नक्शे के अनुसार आपको लगाना है। ग्रहों की उत्पत्ति के संदर्भ में निहारिका संकल्पना किस दार्शनिक ने प्रस्तुत की थी? तो निहारिका संकल्पना के लिए लाप्लास, लाप्लास का सिद्धांत था, लाप्लास इसके लिए प्रसिद्ध है। आज के समय में पृथ्वी और अन्य ग्रहों की उत्पत्ति के संबंध में जो दो सबसे महत्वपूर्ण संकल्पनाएं प्रचलित हैं, एक अद्वैतवादी और दूसरा द्वैतवादी। अद्वैतवादी संकल्पना में कांट की वायव राशि परिकल्पना और लाप्लास की निहारिका परिकल्पनाएं फेमस हैं, यही प्रसिद्ध हैं। वहीं द्वैतवादी संकल्पना की बात करें तो चैम्बरलिन और मोल्टन की ग्रहण कल्पना और जेम्स जीन्स और जेफरीज की ज्वारी कल्पना, इसके अलावा रसेल की द्वैतारक परिकल्पनाएं आदि दी गई हैं। इन परिकल्पनाओं के बारे में यदि आप पढ़ना चाहेंगे तो हम आपको एक अलग वीडियो में पढ़ा देंगे। लंबा टॉपिक है कि किस परिकल्पना में क्या-क्या बात कही गई। हालांकि सिलेबस के लिहाज से आपको बस इतना जानना है कि किसने कौन सी परिकल्पना दी है। बहुत ज़्यादा न तो आपके मुख्य परीक्षा के काम आएगा न तो आपके प्रारंभिक परीक्षा के, लेकिन फिर भी पढ़ सकते हैं तो ये पॉइंट आउट कर सकते हैं किसी क्वेश्चंस के आंसर में। अगर आप मुख्य परीक्षा लिखने जा रहे हैं, मुख्य मुख्य परीक्षा आपको लिखनी है तो किसी क्वेश्चन के आंसर लिखने में यदि आप कोई ग्राफ इस तरह का बना सकें, किसने कौन सी संकल्पना दी है उससे संबंध कर, संबंधित कर सकते हैं प्रश्न को अपने, तो आपके नंबर इंक्रीज हो जाते हैं, ये आपका एक्स्ट्रा ज्ञान में आ जाता है सब चीज़ें। थोड़ी दोस्तों आवाज़ में प्रॉब्लम है, इसलिए छोटे-छोटे वीडियोस दो तीन दिन आएंगे, तो आवाज़ जैसे ही सही हो जाएगी तो इंक्रीज़ करेंगे टाइम भी और ये क्वेश्चन के नंबर्स भी इंक्रीज होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अब हिस्ट्री के क्वेश्चंस देख लेते हैं।
पिछले वीडियो का जो अंतिम प्रश्न था वो भी मैच करना था और विभिन्न संस्थाएं थी और उनके संस्थापक जो सुल्तान थे वो मैच करना था, इसको भी मैच करना है ताकि कंप्लीट हो जाए। दीवाने अर्ज, दीवाने मुस्तखराज, दीवाने बंदगान, दीवाने कोही। हमने बताया था दीवाने अर्ज के बारे में बलबन के द्वारा स्थापित किया गया था। दीवाने मुस्तखराज के बारे में भी चर्चा की थी। यह दीवाने जो रसालत था उसके अंतर्गत एक संस्था थी, अलाउद्दीन खिलजी ने स्थापना की थी इसकी। दीवाने बंदगान दोस्तों यह फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित संस्था थी। और दीवाने कोही या दीवाने अमीर कोही जो कि कृषि से संबंधित संस्था था वो मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा स्थापित किया गया था। तो एक दो तीन चार इसी क्रम में सही हो जाएंगे। बीस का उत्तर है एक दो तीन चार। आगे बढ़ते हैं। बलबन निम्नलिखित सूफी संतों में किसका शिष्य था? Balban was a disciple of which of the following Sufi saints. देखिए दोस्तों याद रखिएगा, बाबा फरीद का शिष्य था। बहुत सम्मान करता था, इतना सम्मान करता था कि बाबा फरीद ने वृद्धावस्था में तीन शादियां की थी, बूढ़े होकर के भी तीन शादियां की थी, जिनमें से जो तीसरी पत्नी थी या एक पत्नी तीनों में जो थी वो बलबन की पुत्री थी। तो ये महत्वपूर्ण है, बहुत सम्मान करता था, सम्मान में उसने अपनी बेटी भी एक ब्याह दी थी इनसे। और एक बात और महत्वपूर्ण, एक तथ्य महत्वपूर्ण है कि गुरु नानक जो थे, जो सिखों के प्रथम गुरु हैं, वो भी बाबा फरीद के शिष्य थे। तो एक यह भी महत्वपूर्ण बात है, ठीक है ना। यह भी पूछता है बलबन का समकालीन कौन था, तो गुरु नानक, ठीक है ना। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी, बाबा फरीद। अकबर के काल में भू राजस्व की प्रसिद्ध नीति आईने दहसाला किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो सबसे पहले तो आईने दहसाला किससे संबंधित थी? भू राजस्व से संबंधित थी, ठीक है। अकबर के काल में थी। किसके द्वारा निर्मित की गई थी? During Akbar period the famous policy of land revenue Ain Dahsala was created by which of the following. तो यह इसके साथ किसका नाम जुड़ा है दोस्तों? टोडरमल का, ठीक है। राजस्व अधिकारी कौन था? टोडरमल था अकबर का। इसका नाम इससे जुड़ा है, इसी ने निर्मित की थी, ठीक है ना। मुगल शासक अकबर द्वारा आईने दहसाला की शुरुआत शुरुआत कब की गई थी? चौबीसवें वर्ष शासनकाल के, अकबर के शासनकाल के चौबीसवें वर्ष अर्थात 1580 ईस्वी में आईने दहसाला की शुरुआत की गई थी और यह भूराजस्व से संबंधित थी। टोडर टोडरमल द्वारा निर्मित किया गया था, इसीलिए इस बंदोबस्त को कभी-कभी टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। तो अगर आईने दहसाला के स्थान पर टोडरमल बंदोबस्त पूछ लेगा तो भी भूराजस्व आप लगाएंगे, ठीक है ना। भूराजस्व की दहसाला पद्धति को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है, बंदोबस्त व्यवस्था भी कहा जाता है इसको, ठीक है ना। तो डी इसका उत्तर होगा। आगे कृष्ण भक्ति शाखा के महान संत वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ? Where Vallabhacharya the great saint of the Krishna Bhakti branch was born? Banaras, Allahabad, Mathura या पटना? तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इनका जो है जन्म और मृत्यु दोनों बनारस में हुए थे। ये जन्म और मृत्यु दोनों बनारस में हुए थे। कृष्ण भक्ति शाखा या फिर ये कह लीजिए वैष्णव संत थे ये, ठीक है ना। देखिए चार प्रमुख वैष्णव संत थे और उनके स्थाप उनके द्वारा स्थापित चार प्रमुख मत थे, याद रखिएगा बता रहा हूं। श्री संप्रदाय से संबंधित थे रामानुजाचार्य। किससे संबंधित थे? श्री संप्रदाय से। और उनके द्वारा जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया या जिस मत का प्रतिपादन किया गया उसे विशिष्टाद्वैतवाद कहा जाता है। रामानुजाचार्य द्वारा विशिष्टाद्वैतवाद का। एक थे संत माधवाचार्य, ये ब्रह्म संप्रदाय संबंधित थे और माधवाचार्य द्वारा द्वैतवाद नामक मत का प्रतिपादन किया गया, द्वैतवाद। वहीं रुद्र संप्रदाय संबंधित थे वल्लभाचार्य, इनके द्वारा शुद्ध द्वैतवाद या शुद्धाद्वैतवाद, ठीक है, सॉरी, शुद्ध अद्वैतवाद, ठीक है ना, शुद्ध अद्वैतवाद का इनके द्वारा प्रतिपादन किया गया। वहीं विष्णु स्वामी थे, वो भी रुद्र संप्रदाय संबंधित थे और उनके द्वारा शुद्ध द्वैतवाद, याद रखिएगा विष्णु स्वामी शुद्ध द्वैतवाद और ये वल्लभाचार्य शुद्ध अद्वैतवाद। और एक आता है अंतिम नाम निम्बार्काचार्य का, निम्बार्काचार्य, उनके द्वारा द्वैताद्वैतवाद का प्रतिपादन किया गया, द्वैताद्वैतवाद मत का प्रतिपादन किया गया। वो सनक संप्रदाय या सनकादि संप्रदाय से संबंधित थे। तो इतना आप याद रखिएगा। तो वल्लभाचार्य का जन्म और मृत्यु दोनों बनारस में हुए थे, तो इसका भी उत्तर ए हो जाएगा, वाराणसी या बनारस। हरिहर व बुक्का को हिंदू धर्म में पुनः दीक्षित करने का श्रेय किसे जाता है? Who is credited with reinitiation of Harihar and Bukka into Hinduism. एक बात और दोस्तों, इस पिछले वाले में मैंने बताना भूल गया आपको कि वल्लभाचार्य के जो शुद्ध अद्वैतवाद का सिद्धांत है, इसको पुष्टि मार्ग भी कहा जाता है। तो यह भी पूछा जाता है पुष्टि मार्ग का संस्थापक कौन, तो वल्लभाचार्य, ये याद रखिएगा पुष्टि मार्ग। तो इनको दीक्षित करने का श्रेय हरिहर एवं बुक्का को किसे आता है दोस्तों? पुनः हिंदू धर्म में विद्यारण्य को, संत विद्यारण्य। बीस का उत्तर है संत विद्यारण्य को, ठीक है ना। हरिहर बुक्का ने 1336 ईस्वी में विजयनगर नामक साम्राज्य की स्थापना की थी। ये पांच भाई थे। इनके पिता का नाम संगम था, जिसके नाम पर ही इनके वंश का नाम संगम राजवंश कहा जाता है, ठीक है ना। और विजयनगर की राजधानी क्या थी? हम्पी थी। किस नदी के किनारे इसका खंडहर स्थित है हम्पी का? तो याद रखिएगा तुंगभद्रा नदी के किनारे। तो इसका उत्तर विद्यारण्य हो जाएगा। विद्यारण्य संत ने इनको आशीर्वाद दिया था, उसी के बाद ये विजयनगर में प्रतिष्ठित विजयनगर की स्थापना इन्होंने की थी। तो बी इसका उत्तर है। अकबर की धार्मिक नीति को प्रभावित करने में निम्न में से किस एक का योगदान नहीं स्वीकार किया जाता है? तो अब्दुल लतीफ भी हैं, अबुल फजल भी हैं, बदायूनी भी हैं, सॉरी हाँ, अब्दुल लतीफ भी, अबुल, अबुल फजल भी थे, बदायूनी भी थे। हर विजय सूरी को नहीं दिया जाता है। Which one of the following is not accepted to influence Akbar's religious policy? तो इसमें बाकी तीनों का तो है, हर विजय सूरी का योगदान नहीं माना जाता है। पूछा गया प्रश्न है, सी इसका उत्तर है। अकबर की धार्मिक नीति के विकास में उसके पूर्वजों एवं शिक्षकों का गहरा प्रभाव था। अकबर के पूर्वज तैमूर और चंगेज धार्मिक संकीर्णता से मुक्त थे, धार्मिक धार्मिक रूप से संकीर्ण विचारधारा के नहीं थे। अकबर की धार्मिक नीति को उदार बनाने के लिए प्रमुख भूमिका अगर किसी ने निभाई तो उनमें वायजीद, मुनीम खां, मीर अब्दुल लतीफ, मुल्ला मीर मोहम्मद, अबुल फजल, फैजी, शेख मुबारक, आदि का नाम आता है, ठीक है ना। हरिविजय सूरी का योगदान नहीं माना जाता है इसमें, सी इसका उत्तर है। हम मानवता को वहाँ ले जाना चाहते हैं जहाँ न वेद है, न कुरान है और न ही बाइबल। उक्त कथन किसका है? We want to take humanity to where there are no ways, neither the Quran nor the Bible, to whom the statement is. किसके द्वारा स्टेटमेंट यह कहा गया? तो दोस्तों यह स्टेटमेंट स्वामी विवेकानंद ने कहा था, ठीक है ना। स्वामी विवेकानंद का जन्म बंगाल में हुआ था। इनके गुरु का नाम रामकृष्ण परमहंस था। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो में जो विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, जो प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है, जिसके लिए विशेषतर जहाँ पर तहलका मचा दिया था स्वामी जी ने एक भाषण में अपने, तो प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, उसमें स्वामी जी ने हिंदू धर्म अर्थात सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था। शिकागो सम्मेलन में ही स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि मेरा ईश्वर घर में खाना पकाने वाली पतीली के आखिरी अन्न में निवास करता है तथा भूखे व्यक्ति को रोटी देने में विश्वास करता है। मेरा ईश्वर घर में खाना पकाने वाली पतीली के आखिरी अन्न में निवास करता है तथा भूखे व्यक्ति को रोटी देने में विश्वास करता है। तो ये स्टेटमेंट भी इन्हीं का था। और हम मानवता को वहाँ ले जाना चाहते हैं जहाँ न तो वेद है, न कुरान है और न ही बाइबल है। उक्त कथन यह जो पूछा गया प्रश्न में, यह स्वामी विवेकानंद का है, बी इसका उत्तर होगा। अप्रैल 1740 में बाजीराव की मृत्यु के बाद, पेशवा बाजीराव की मृत्यु के बाद किससे अगला पेशवा नियुक्त किया गया? Who was appointed the next Peshwa after Bajirao's death in April seventy forty, seventeen forty? तो दोस्तों बालाजी बाजीराव को, ए इसका उत्तर है बालाजी बाजीराव। बाजीराव की मृत्यु के बाद बालाजी बाजीराव 1740 से जिनका शासन रहा, जो पेशवा रहे इकसठ तक, 40 से इकसठ तक ये गद्दी पे बैठे। इन्हें ही नाना साहब के, नाना साहब के नाम से ये प्रसिद्ध थे, इन्हें ही नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है। मराठा साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार अगर किसी के काल में हुआ, किसी पेशवा के, तो इन्हीं के काल में हुआ। संगोला की संधि जो 1750 ईस्वी में हुई थी, मराठा जो छत्रपति थे राजा राम द्वितीय तथा बालाजी बाजीराव के मध्य ही हुई थी। इसी संधि के उपरांत पेशवा समस्त मराठा शक्ति का सर्वे सर्वा बन गया था। किसके द्वारा? संगोला की संधि के द्वारा, ठीक है ना। और पानीपत का तृतीय युद्ध बहुत फेमस है, आप सभी जानते हैं, 14 फरवरी 1761 ईस्वी, जिसमें बालाजी बाजीराव और अफगानी शासक अहमद शाह अब्दाली के मध्य यह लड़ा गया था। उस युद्ध में मराठों का नेतृत्व बालाजी बाजीराव के बेटे विश्वास राव ने किया था और मराठा सेना की कमान सदाशिव भाऊ तथा तोपखाने की कमान इब्राहिम खां गर्दी के हाथों में थी, ठीक।
तो इसमें जो है ये युद्ध हुआ दोस्तों, इसमें बहुत बुरी तरह हारे बालाजी बाजीराव या नाना साहब। इस हार का दर्द वो सह नहीं पाए, जिसके कारण कि 1761 में ही बालाजी बाजीराव या नाना साहब की मृत्यु भी हो गई। यह भी पूछता है कि नाना साहब की मृत्यु के बाद कौन अगला पेशवा बना, तो पेशवा माधवराव नारायण प्रथम, मा ठीक है ना, माधवराव नारायण प्रथम ये 1761 में नाना साहब के बाद पेशवा बने। ठीक, तो इस प्रश्न का जो उत्तर होंगे बालाजी बाजीराव या नाना साहब भी देगा तो आप उसको उत्तर मानेंगे, ए इसका उत्तर होगा। भारत शासन अधिनियम 1919 के बारे में किसने कहा था कि यह सूर्य से विहीन आप उषा काल जैसा है? Who said about the Indian government act 1919 that it is like a sunless dawn. तो महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यह जो है बहुत प्रसिद्ध उक्ति है जवाहरलाल नेहरू की। मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड सुधार या अधिनियम, मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम 1919 के नाम से इसको जाना जाता है, जो भारत शासन अधिनियम 1919 है। इस अधिनियम की विशेषता, हालाँकि हमने आपको बताया कि जितने अधिनियम आए हैं उनके लिए एक अलग वीडियो रहेगा, जितने जो आंदोलन खासकर महात्मा गांधी से संबंधित थे उसके लिए अलग एक वीडियो रहेगा, उसमें आपको सारी जानकारी उसके बारे में मिल जाएगी। जो सुधार के लिए विभिन्न योजनाएँ आई, चाहे वेवेल प्लान हो, चाहे क्रिप्स मिशन हो, चाहे माउंटबेटन योजना हो, जितनी भी योजनाएँ आई, कैबिनेट मिशन हो, वो सब एक वीडियो में रहेगा। तो उस उन वीडियोस आप लगातार देखते रहिए, मैं समय समय पर वीडियोस देख करके उसको समाप्त करवा दूंगा। फिलहाल यहाँ पर भारत शासन अधिनियम 1919 आया है तो उसकी चर्चा कर दें, इसमें क्या-क्या बातें थीं। तो सबसे पहली जो महत्वपूर्ण बात थी कि इसमें प्रांतों में पहली बार द्वैध शासन लागू किया गया। प्रांतों में पहली बार द्वैध शासन लागू किया गया। इसमें आरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय दो तरह के विषयों की व्यवस्था की गई थी। तो पहली बार प्रांतों में द्वैध शासन। इसके अलावा इस अधिनियम के माध्यम से भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्रदान किया गया, बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात थी, गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के आठ सदस्यों में से तीन भारतीय सदस्यों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। इसके अलावा केंद्रीय विधानमंडल को संपूर्ण भारत के लिए कानून बनाने तथा गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार प्रदान किया गया। इसके अलावा कांग्रेस के एक महत्वपूर्ण बात है कि कांग्रेस के जो नरमपंथी थे उन्होंने इसको भारतीय अधिकारों का मैग्ना कार्टा कहा था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने इसको यह सूर्य से विहीन उषाकाल जैसा है यह उक्ति कही थी। तो यह उक्ति जवाहरलाल नेहरू की है। 6 फरवरी 1613 को जहांगीर द्वारा प्रदत्त एक फरमान द्वारा किस अंग्रेज के नेतृत्व में सूरत में स्थायी अंग्रेजी कारखाने की स्थापना की गई?
On six Feb sixteen thirteen a permanent English factory was set up in Surat under the leadership of which English was given a, a decree of Jahangir या डिक्री बाई जहांगीर। तो captain Hawkins, Hector Munro, Edward Finch या एडवर्ड टेरी, किसके द्वारा, किस, आ, किसे दिया गया? देखिए एक चीज याद रखिएगा आप लोग, कोड एक याद रखिएगा, जहांगीर के समय पे जो जो हमने हालांकि एक क्वेश्चन में डिस्कस किया है, लेकिन यहाँ भी डिस्कस कर दे रहा हूँ कि जहांगीर के काल में जो चार लोग आए थे विदेशी, उनका नाम याद रखिएगा बैश से, बी ए एस एच, ठीक है ना, Bash, William Finch, Edward Terry, Sir Thomas Roe और कैप्टन हॉकिंस। हॉकिंस जो था पहला अंग्रेज था जो जहांगीर के दरबार में आया था, तो कैप्टन हॉकिंस को इन्होंने दिया था, ए इसका उत्तर होगा, ठीक है। 1613 ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस के नेतृत्व में सूरत में ब्रिटिश कारखाने की स्थापना की गई। कैप्टन हॉकिंस 1608 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर का पत्र लेकर जहांगीर के दरबार में आया। सूरत में उतरने वाला वह पहला अंग्रेज था। तो यह अकबर के लिए पत्र लेकर आया था, लेकिन अकबर की मृत्यु हो चुकी थी, तो इसने जहांगीर को वह पत्र थमाया। तो सूरत में जब वो उतरा तो उस समय जहांगीर यहाँ पे शासन कर रहा था, अकबर की मृत्यु हो चुकी थी। कैप्टन हॉकिंस तुर्की तथा फारसी भाषा का अच्छा जानकार था। मुगल दरबार में 3 वर्षों तक वह रहा। जहांगीर द्वारा उसे सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने का फरमान दिया गया। जहांगीर ने हॉकिंस को उससे बहुत प्रसन्न था, उसको 400 मनसब तथा फिरंगी खां और इंग्लिश खां की उपाधि भी प्रदान की थी। तो एक बार और आपको कोड बता देता हूं कि जहांगीर के काल में जो यूरोपीय यात्री आए उनका नाम याद रखिएगा, बी ए एस एच, ठीक है ना, William Finch, Edward Terry, Sir Thomas Roe और विलियम हॉकिंस। बहुत बहुत धन्यवाद।